महत्वपूर्ण यह है, जिस पर चर्चा बिल्कुल नहीं हो रही है, इंडिया टुडे ने छापा कैसे बाबा का इंटरव्यू? इस तरह का इंटरव्यू इंडिया टुडे ने छाप कैसे दिया, इस पर चर्चा होनी जरूरी है। इस तरह की फर्जी खबरों को कौन सी मीडिया प्रमोट कर रही है, यह जानना जरूरी है। आप कल्पना करिए इस बात की, केवल इंडिया टुडे नहीं छापता, तमाम अखबारों में बाबा के इस दावे की खबर छपती है। इसके पीछे की वजह क्या है? क्या यह खबर समझ के छापी जाती है या फिर यह एडवर्टोरियल है, बाबा ने इसके पीछे पैसे खर्चे किए? आपको बता दूं, बाबा रामदेव आज के वक्त में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के सबसे बड़े विज्ञापन दाताओं में से एक है। देश के सबसे बड़े विज्ञापन दाताओं में से बाबा रामदेव एक है। मेरे एक मित्र जो एक बड़े चैनल में एक बड़ी ऊंची पोस्ट पे है, वो बता रहे थे मुझे कि बाबा केवल विज्ञापन नहीं दिखाते हैं, विज्ञापन दिखाने के एवज में, विज्ञापन देने के एवज में यह भी डिमांड करते हैं कि मुझे प्राइम टाइम में स्लॉट दिया जाए, तमाम बुलेटिन में स्लॉट दिया जाए, और उनको दिया जाता है। आप समझ सकते हैं कि ये झूठी फर्जी पूरी तरह से, माने आश्चर्य होता है कि इस तरह की खबर एक ऐसे वक्त में जब सवा चार लाख से ज्यादा भारत में कोरोना के पॉजिटिव केसेस हैं, बारह हजार से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है, इस तरह की खबर जो है हमारी किसी पत्रिका में छपती है जिसका कभी एक बड़ा नाम हुआ करता था। कि इतनी बड़ी गैर जिम्मेदारी मीडिया की कैसे छाप सकते हो भाई आप? आप लोगों ने शायद एक बात भूल गए होंगे, मैं आप लोगों को, मुझे याद है कि मैं शायद 28 मई को आपसे बात की थी, तो मैंने आपको बाबा रामदेव की एक कहानी बताई थी। जब इंदौर में सामने आई था एक घटनाक्रम कि बाबा रामदेव वहां के अस्पतालों में क्लिनिकल ट्रायल कर रहे हैं एक दवा की। ये क्लोरोनिल में क्या क्या डाला है इन्होंने, बात छोड़ दीजिए। बाबा रामदेव, शिवराज सिंह चौहान ने प्रदेश के बावन चीफ मेडिकल ऑफिसर्स, वहां के सेक्रेटरीज, इन सब की उपस्थिति में बाबा रामदेव से जूम पर कॉन्फ्रेंस कराई।
बाबा रामदेव ने सबसे कहा कि हमारा काढ़ा पिलाओ। फिर उन्होंने कहा, उनका दावा रहा है कि क्लोरोक्वीन को अश्वगंधा के साथ मिलाकर दोगे तो कोरोना ठीक हो जाएगा, जबकि दुनिया के तमाम, दुनिया के लगभग सभी research एजेंसीज कह चुकी है कि क्लोरोक्वीन पूरी तरह से फेल हो गया है। जहां तक अश्वगंधा का सवाल है, स्ट्रेस मैनेजमेंट में काम आता है, ये मेरे जैसा व्यक्ति भी जानता है। ये हम आप सब जानते हैं कि घर में मिलने वाला तुलसी, काली मिर्च, अगल बगल गुरुच मिल जाएगा, आप लोग पता नहीं गुड़ुची कहते हैं क्या कहते हैं। कोई भी आदमी, सामान्य आदमी तोड़ करके ला के चाय पत्ती में डाल करके खा सकता है, पी सकता है। सर्दी जुकाम के लिए अंग्रेजी के डॉक्टर भी कहते हैं कि बहुत अच्छी दवा है। लेकिन बाबा रामदेव यह फर्जीवाड़ा पूरा का पूरा जब से कोरोना शुरू हुआ है तब से बाबा रामदेव का यह फर्जीवाड़ा जारी है। मुझे आश्चर्य होता है कि बिना क्लिनिकल ट्रायल के केवल प्लेसिबो मेडिसिन कह करके एक दवा को उत्पादित करने की कैसे मंजूरी दे दी गई और कैसे उसका प्रोडक्शन शुरू हो गया और कैसे उसका प्रचार किया जाने लगा। आप सोच सकते हैं ये कितना गंभीर मामला है। दुनिया के किसी देश में किसी भी आयुर्वेदिक दवा का, किसी होम्योपैथिक दवा का, किसी भी अंग्रेजी दवा का बिना क्लिनिकल ट्रायल के इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। अगर किया जाता है तो उसमें सजा का स्पष्ट प्रावधान है। अब यह सरकार की जिम्मेदारी है कि आयुष मंत्रालय मुकदमा दर्ज करे और बाबा रामदेव को जेल भेजे। आप सबको भी इसकी मांग करनी चाहिए। जहां तक आयुष मंत्रालय का सवाल है, आप लोगों को एक जानकारी दे दे, जो जानकारी आपके पास होगी भी या शायद नहीं होगी। हमने उसकी बात कही थी, लेकिन आप लोगों ने शायद उसे गंभीरता से नहीं लिया था। बाबा रामदेव ने आयुष मंत्रालय को अप्रैल में 21 पेजों का एक पूरा research पेपर एक मेडिसिन को लेकर सबमिट किया था आयुष मंत्रालय को। उसके बाद बाबा रामदेव को अपने काढ़े और कथित दवा के ट्रायल की बिना किसी लिखित आदेश के अनुमति दे दी गई, जो मध्य प्रदेश में भी ट्रायल किया गया, जिसके बारे में बालकृष्ण दावा कर रहा है कि मेरठ के दो अस्पतालों में वहां के डॉक्टरों पर भी दवा का प्रयोग हुआ। उसके अलावा हमने उत्तर प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड, गुजरात में इस दवा का क्लिनिकल ट्रायल किया।
इसके अलावा एक बड़ी फेमस वेबसाइट है वायरोलॉजी, जिसमें दुनिया भर के जो बड़े साइंटिस्ट हैं, वायरोलॉजी का जो अध्ययन कर रहे हैं, वो अपना रिसर्च पेपर सबमिट करते हैं। आप अभी जाकर देखें, उसमें बाबा बालकृष्ण जो है, रामदेव के जो चेले हैं, उन्होंने कई लोगों के साथ मिलकर के अपना रिसर्च पेपर सबमिट किया है इसी मेडिसिन को लेकर के। उनको पता नहीं होगा कि what is the ACE inhibitor, लेकिन वो आदमी पूरा इंग्लिश में एक रिसर्च पेपर लिखता है, सबमिट कर देता है। गजब की धांधली बच रखी है भाई, वो क्या नहीं करता। एक व्यवसायी बाबा जो जींस भी बनाता है, मैगी बनाता है, जो ऐप भी बनाता है, व्हाट्सएप के सब अभी जाहिद भाई बता रहे थे कि जब व्हाट्सएप शुरू हुआ तो व्हाट्सएप के कंपटीशन में एक ऐप लाया, बाद में गूगल प्ले स्टोर ने उसे हटा दिया, तो वो ऐप भी बनाता है। यार आयुर्वेदिक, आयुर्वेद इतनी प्राचीन पद्धति हम लोग अपने घर में इस्तेमाल करते हैं दवाओं का। आयुर्वेदिक दवा हर दादी माँ हम सब जानते हैं कैसे इस्तेमाल की जाती है, और ये जो है आयुर्वेदिक दवाओं के नाम पर केवल धोखाधड़ी का काम कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ धोखा देने का काम, आम जनता को धोखा देने का काम कर रहा है। इनका दावा रहा कि हमने मेरठ के सत्तर अस्पतालों, मेरठ के एक अस्पताल में सत्तर डॉक्टरों को ठीक कर दिया। अभी मैं शायद क्विंट की एक स्टोरी पढ़ रहा था या न्यूज लॉन्ड्री की, I don't know, उसमें था कि डॉक्टरों से जब बात की गई, डॉक्टरों ने वहां पे कहा कि भैया हमको खुद ही नहीं पता, वहां के मेरठ के सीएमओ ने इनकार कर दिया कि हमारे यहां तो कोई डॉक्टर कोरोना पॉजिटिव रहा ही नहीं है। बाद में पता लगा कि कोरोना पॉजिटिव तो नहीं रहा, बाबा ने जिन सत्तर लोगों को दवा खिलाई उन्होंने कोरोना पॉजिटिव लोगों की तीमारदारी की थी, और बाबा का कहना यह था कि पांच से सात दिन में वो रिपोर्ट निगेटिव आ गई। मतलब ये कि जिनको कोरोना था ही नहीं उनको बाबा ने दवा खिला दी और उनको लेकर दावा कर दिया कि कोरोना पॉजिटिव। भूषण भाई नमस्कार। अब ये जरूरी है ऐसी किसी भी कवायद का, किसी भी प्रकार का के दावे का सख्त विरोध करें। और एक बात जान लें, एक ऐसे वक्त में जब तमाम लोग पूरे देश में डरे हुए हैं, मौतें हो रही है, अकाल मौतें हो रही है, इस तरह का दावा बेहद आपत्तिजनक है और बेहद शर्मनाक है, बेहद शर्मनाक। हम सबको मिलकर के यह जरूरी है कि बाबा को, बाबा रामदेव को, उनके पूरे के पूरे जो इस, जो ये तिकड़मबाजी फैल रखी है, इसकी जमकर आलोचना करें। कहां कहां की जमीन कब्जा करके ले रखा है। मैं तो इनके बारे में ऐसी ऐसी कहानी जानता हूं कि आप लोगों को बता दूंगा तो आप आश्चर्य करेंगे। आपको पता है बाबा रामदेव के चेले जो है वो फर्जी वर्ल्ड रिकॉर्ड की डिग्रियां भी बांटते हैं। आपको नहीं पता होगा, मैं जानता हूं ऐसे लोगों को, मैंने स्टोरीज की, वर्ल्ड रिकॉर्ड की डिग्रियां बेचते हैं बाबा बालकृष्ण के चेले। यह आदमी बहुत खतरनाक है, इससे बच के रहने की जरूरत है और इस बात की जांच कराए जाने की जरूरत है कि बाबा ने इस दवा को, इसका प्रोडक्शन कैसे शुरू कर दिया बिना क्लिनिकल ट्रायल के। अभी मेरे एक मित्र कह रहे थे कि वो इम्यूनिटी बूस्टर बेच रहे हैं और इम्यूनिटी बूस्टर तो कोई भी बेच सकता है। हमने कहा यार आप अजीब बात करते हो, आप कोरोना के नियंत्रण की दवा कहते हो कि कोरोना खत्म हो जाएगा और आप उसकी जगह इम्यूनिटी बूस्टर बेच रहे हो। यह जान लीजिए, देश में कोरोना पॉजिटिव की संख्या और बढ़ती जा रही है। सरकार ने हम लोगों को, हम सभी को, मुझको भी भगवान भरोसे छोड़ दिया है। हम जीते हैं तो किस्मत है, हम मरते हैं तो किस्मत है। हर हिंदुस्तानी इस वक्त केवल भगवान के भरोसे है। दुनिया के तमाम देशों में ये स्वास्थ्य सेवाएं इतनी कम से कम समृद्ध है कि आप जाएंगे तो आपकी जांच हो जाएगी, आपको कुछ नहीं मिलेगा तो आपको पैरासीटामॉल मिल जाएगा, विटामिन की दवाएं मिल जाएगी। हमारे यहां तो यह भी पॉसिबल नहीं है कि हर आदमी जाकर जांच करा सके। इस धोखाधड़ी का पुरजोर विरोध करना है।
ऐसे किसी दावे के चक्कर में मत पड़िएगा। नंबर दो, अपने घर में किसी को भी कोरोना से बचाव को लेकर अंड बंड दवा किसी कीमत पर मत खिलाइएगा। जिन दवाओं की चर्चा हो रही है, तमाम दवाएं ट्रायल में फेल हो चुकी है, क्लोरोक्विन फेल हो चुकी है।